Good morning students. Welcome to MCPS online classes, class second, subject EVS, chapter 6, part first. Students, this is our chapter number 6, people at work. यानी जो लोग काम करते हैं, यानी कि व्यवसाय करते हैं, जैसे हमारे पापा, हमारे दादाजी, अंकल, ये सब काम करते हैं ना पैसा कमाने के लिए। तो आज हम इस चैप्टर में यही पढ़ेंगे कि किस किस तरह के लोग काम करते हैं और वो हमारी इन काम के ज़रिए कैसे हेल्प करते हैं। अब हम सारे काम तो हम अकेले खुद कर नहीं सकते, अलग-अलग तरह के लोग अलग-अलग काम करते हैं। जैसे कोई दूध बेचता है, कोई न्यूज़पेपर लाता है, कोई डॉक्टर होता है, तो कोई इंजीनियर होता है। तो हमारे अलग-अलग तरह के सारे काम अलग-अलग लोग करते हैं और उससे वो अपना पैसा कमाते हैं। तो इस तरह के आज हम इस चैप्टर में हम काम पढ़ेंगे कि लोग क्या-क्या काम करते हैं। ओके, तो let's start. People do different type of work to earn money. अलग-अलग तरह के लोग अलग-अलग तरह का काम करके पैसे कमाते हैं, मनी अर्न करते हैं, कमाते हैं। वर्क यानी काम, डिफरेंट यानी अलग-अलग, पीपल यानी कि लोग। तो लोग अलग-अलग तरह का काम कर कर क्या करते हैं, पैसे कमाते हैं। Any work done to earn money is called an occupation. यानी कि जो हम काम करते हैं, उस काम, जो हम काम करते हैं उससे हम जो पैसे कमाते हैं, तो ऐसे काम को हम कहते हैं ऑक्यूपेशन, यानी कि हमारा व्यवसाय, हमारा धंधा, हमारा काम। नो वर्क is big और स्मॉल। कोई भी काम जो है वो छोटा और बड़ा नहीं होता है। मतलब हम कई लोग ऐसे सोचते हैं कि ये काम छोटा है, तो ऐसा नहीं है। We should respect all kind of occupations. हमें क्या करना चाहिए, हर काम की उसकी रेस्पेक्ट करनी चाहिए। हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि ये छोटा काम है, ये मैं नहीं करूँगा, या ये छोटा काम करने वाला है, हम उसकी रेस्पेक्ट नहीं करेंगे। तो हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए। Next is people have different occupations. मतलब अलग-अलग लोग जो अलग-अलग तरह का काम करते हैं। अब हम उसके बारे में रीड करेंगे। Every day we need people, every day we meet people who have different occupations. These people help us in different ways. अब ये बोल रहे हैं कि रोज़ाना, एवरी डे मतलब रोज़ाना, we meet यानी हम मिलते हैं, किन से मिलते हैं, अलग-अलग तरह के व्यवसाय करने वाले लोगों से मिलते हैं। जैसे देखो, These people help us in different ways और ये हमारी अलग अलग तरह से हेल्प करते हैं। कैसे हेल्प करते हैं? जैसे सुबह ही जब हमारे यहाँ पर न्यूज़पेपर लेकर आता है, न्यूज़पेपर जो देने आता है ना वो, तो वो हमारी हेल्प कैसे करता है कि वो हमें न्यूज़पेपर ला कर देता है। तो उससे उसने पैसा तो कमाया, लेकिन हमारी तो हेल्प हो गई ना कि हमें घर बैठे क्या मिल गया, न्यूज़पेपर मिल गया। A newspaper a newspaper vendor bring us newspaper every morning. तो जो न्यूज़पेपर बेचने वाला है वो हमें सुबह जल्दी आकर हमें न्यूज़पेपर देता है एवरी मॉर्निंग, यानी रोज़ाना। तो उसका उस वो क्या हो गया, हमारी हेल्प करने वाला helper. People who make our houses, यानी कि कुछ लोग जो हमारे मिलकर जो हमारा घर बनाते हैं। अब एक ही लोग तो घर बना, एक ही जना तो घर बना नहीं सकता है, तो अलग-अलग लोग मिलकर जो हमारा घर बनाते हैं, अब हम उसके बारे में पढ़ेंगे। A house is built by many person. एक घर जो तैयार होता है तो वो अलग-अलग तरह के लोग मिलकर उसको बनाते हैं। Skilled worker are use to make पक्का हाउस, मतलब जो सीखे हुए लोग होते हैं, कुशल अपने काम में जो होशियार होते हैं, वो वर्कर जो है मिलकर क्या करते हैं, पक्का हाउस बनाते हैं। Let us learn about some of these workers, मतलब आओ अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं। फर्स्ट है an architecture. An architecture draws the plan of our house and other buildings. तो एक आर्किटेक्चर जो होता है वो पहले क्या करता है, हमारे घर का मैप बनाता है, नक्शा बनाता है। उसके बाद में आगे जो वर्कर हैं वो उस पर काम करता है। फिर है a mason lays brick and tiles to make wall, floors and roof of house and other buildings. अब फिर क्या होता है, मैसन, मैसन यानी जो ऐसा कारीगर होता है ना, जो ईंटें और पत्थर लगाता है, टाइल्स लगाता है, उससे वो क्या करता है, हमारी बिल्डिंग बनाता है या हमारा घर बनाता है, उसका आंगन और उसका छत वगैरह ये सारे बनाता है। कौन होता है वो, मैसन होता है। कौन होता है, मैसन यानी कारीगर। A carpenter makes and repair furniture and door and windows. अब कारपेंटर क्या करता है हमारे घर पर काम? कारपेंटर जो होता है वो हमारी खिड़कियाँ, दरवाजे, फर्नीचर और ये सारी चीज़ें बनाता भी है और कभी अगर टूट जाता है तो उसको ठीक भी करता है। कारपेंटर कौन होता है? दरवाजे और खिड़कियाँ वगैरह लकड़ी का काम करने वाला, जिसको हम खाती बोलते हैं, है ना, तो वो हमारे फर्नीचर वगैरह का काम करता है।
नेक्स्ट प्लम्बर। प्लम्बर कौन होता है? जो हमारे नल वगैरह जो पानी का जो काम करता है वो होता है plumber. A plumber fit and repair the water tank, water pipes and taps in our house. Plumber जो होता है वो हमारे घर पे पानी के जो टैंक होता है, जो हमारे नल होते हैं, जो हमारे पाइप्स होते हैं, उनको ठीक करता है और उनको लगाने का भी काम करता है। नेक्स्ट होता है इलेक्ट्रीशियन। अब इलेक्ट्रीशियन हमारे घर पे क्या करता है? An electrician lays down pipes and pipes for electricity wire along the wall of houses and fit and fits and repair fans, light bulbs etcetera. अब जब हमारे घर बनाते हैं तो हम इलेक्ट्रीशियन को भी बुलाते हैं और फिर वो क्या करता है, हमारे घर में पहले इलेक्ट्रिसिटी के लिए पाइप डालता है, फिर उसमें वायर वगैरह डालता है और बाकी सारे जो ऐसे इलेक्ट्रिसिटी के काम होते हैं वो करता है। कई बार हमारे फ़ैन वगैरह, लाइट वगैरह ख़राब हो जाती है, तब भी हम क्या करते हैं, इलेक्ट्रीशियन को बुलाते हैं। उसके बाद में देखिए पेंटर, कौन आ गया फिर? पेंटर। पेंटर क्या करता है, हमारे घर की दीवारों को पेंट करता है। A painter paints the wall and ceilings, जो हमारी छत होती है वो और हमारी वॉल यानी दीवारें, उनको क्या करता है? A painter paints the wall and ceilings of our houses, schools and other buildings. तो जो पेंटर होता है वो हमारी छतों और दीवारों को, घर की छतों और दीवारों को, स्कूल की छतों और दीवारों को, बिल्डिंग्स की छत और दीवारों को और इनको सबको क्या करता है, पेंट करता है, कलर करता है। तो इस तरीके से इतने लोग मिलकर हमारी घर या बिल्डिंग या स्कूल इन सबको बनाने के लिए काम करते हैं। तो ये हमारे हेल्पर्स हुए। ओके, तो यहाँ तक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में इसके आगे पढ़ेंगे। Okay, thank you, have a nice day.